पति वरता पी हर बसे सदा पीव कोध्या कहते सुनत लज्या मरे भी रहे सो आतम ग्या पेमल कहने लगी है पति देव हरी पति वो मारा चल गया जी अरी पिया खायो जी कालो नाग रामजी खायो कालो नाग पति वो मारा अब पति वो मारा चल गया जी पिया खायो जी कालो नाग रामजी खायो कालो नाग मैं लुण लुण बाटा मैं लुण लुण बाटा जोवती जी फिया घणा उडाया काग राम जी घणा उडाया काग या पे मल देवे या पे मल देवे ओल मा जी पिया जाग सके तो जाग राम जी जाग सके तो जाग अब पती वो मारा अर पती वो मारा चल गया जी फिया खायो जी काडो नाग राम जी फायो काडो नाग अमारो जाग संता क्या वाग अब पती वो मारा चल गया जी फिया खायो जी काडो नाग फिर हम जी फायो काडो नाग एक बार ताली विजा करा अशिर्वा दे दो क्या बात है बोल जे जे जिम्हारा जेकी दे हो मैं होती कुवारी मैं होती कुवारी पीपड़ पूजिती जी लायो हत लेवारो दाग राम जी हत लेवारो दाग मैं होती कुवारी पीपड़ पूजिती जी लायो हत लेवारो दाग राम जी हत लेवारो दाग हर पति वो मारा अब पति वो मारा चल गया जी पिया खायो जी काड़ो नाग राम जी खायो काड़ो नाग अब बेह माता तूँ अरी बेह माता तूँ बावणी मारा लिख दिया करड़ा भाग राम जी लिख दिया करड़ा भाग अब ढ़लक ढ़लक काई आरे ढ़लक ढ़लक काई रोवती दू तो खर नाल्या में भाग ये लिख लण खर नाल्या में भाग अरी पत्ति वो मारा अब पत्ति वो मारा चल गया जी फिया खायो जी काड़ो नाग राम जी खायो काड़ो नाग क्या बात है बही तो दोनों बेटियों के लिए तालिव जा दो एक बार क्या बात है बेटियां संसार में बहुत बड़ा नाम कर रही है मानो तू पराया ध्यन होती है बेटियां लेकिन घर में दुख हो तो सबसे पहले रोती है बेटियां लीलन घोडी खरनाड पूगी खरनाड में घरका ने सूचना मिली के तेजो तो अमर वेग्यों तुरन दोड़ कर सुरसरा में पहुँचया सारा घरका चले गए बिंटे में राजल भाई खेतां गयोडा सजना देखे बात क्या होती है राजल भाई खेतां के उड़ा सब घरका सुरसरा पहुँच गया राजल भाई घरे आया तो गाउं का बोले भाई तू उठेक आई कर ये थारो बीर तो बटे अमर वेगे और तू वाउली उठेक आई कर रही है सजनों एक पल भी नहीं रुकी वो राजल भाई नंगे पाउं दोड़ पड़ी इतनी दोड़ी के सास फूल गई और खरनाल के काकड़ा में राजल भाई का प्राण पंखेरू उड़ गया एक बार ताली बजाओ सुबेना के लिए भी क्या बात है यानि एक भाई के लिए एक बहिन भी शती हो गई संसार में अमर नाम हो गया तब राजल भाई को भी वहां लाया गया और उनका सबका एक साथ संसकार किया गया ये के बहुत बड़ा इतिहास है पेमल सती नार ने हस्ते हस्ते अपने पती के साथ प्राणों को त्याग दिया आज के जमाने में तो सतिया नहीं होती है अगर होना भी चाहे तो नहीं होने देंगे क्योंकि सरकार का कानून बन गया है लेकिन उस जमाने में एक पती के लिए हस्ते हस्ते प्राण देती थी उनकी पत्निया लेकिन आज के जमाने की पत्नियां कैसी है मैं भी थोड़ी इस बजन के बाद बताऊंगा आपको इस जमाने में पत्नियों का हुलिया क्या है वो आप बड़े गवर से सुनना तो अभी राजल पेमल लार में जी ही कोई फेर लगा दी आग सत्या के फेर लगा दी आग अरे महिमा तेज की अब महिमा तेज की गावता जी ही जाग्या मालूणी का भाग राम जी मालूणी का भाग अब पती वो मारा चल गया जी ही या खायो जी काणो नाग अब पती वो मारा चल गया जी या खायो जी काणो नाग राम जी खायो काणो नाग बोलू सत्ते वादी वीर्ते जो जी महाराज की जै हो बोलू खर नण्या वीर्ते की जै हो बोलू खर नाग